नमस्कार प्रिय मित्रों, मैं ज्योतिषकार कमल आप सबका हार्दिक अभिनंदन करता हूं आपके अपने इस प्यारे यूट्यूब चैनल ASTRO KAMAL में। दोस्तों, अपने भारत में कुछ साधना ऐसी होती है जो छोटे बच्चों से संबंधित होती है। ये साधना मुंजा भी कहलाती है, ये साधना कच्चा कलवा भी कहलाती है, और इनसे ऊपर एक साधना होती है जो कलवा वीर के नाम से कहलाती है। अब देखो, एक कंफ्यूजन मिटा देता हूँ। एक होता है काला वीर, एक होता है कलवा वीर, इन दोनों में फर्क है। कलवा हर कोई बच्चा नहीं बनता है, इस पर लंबी चर्चा किसी दूसरी वीडियो में करेंगे। लेकिन कलवा बनने के लिए कुछ बच्चे में आहारताएं होती है, योग्यताएं होती है, और उसी वक्त वो मरता है, उसी प्रकार से वो पैदा होता है, उस उम्र को पार कर गया होता है जहां वो थोड़ा समझदार हो गया होता है, और ऐसे घर में पैदा होता है जहाँ से वो तंत्र मंत्र का अच्छा जानकार मतलब घर होता है, जहाँ तंत्र मंत्र की पुस्तकें, तंत्र मंत्र वगैरह सब कुछ होता है। ऐसे घर में उसी समय, उसी वक्त, उसी मुहूर्त में मरा हुआ बच्चा या पैदा हुआ बच्चा वही कलवा बन सकता है। कलवा तो बन सकता है, लेकिन उस कलवे में इतनी शक्ति होती है कि अच्छे अच्छे वीरों पर वो भारी पड़ जाता है। देवता के मंदिर में, मस्जिद में, दरगाह में कहीं भी वो पहुंच सकता है, उसे कोई रोक टोक नहीं होती। देवताओं के मंत्र भी उसे एक बार के लिए नहीं रोकते। अगर किसी आदमी पर कलवा चढ़ गया, चढ़ता नहीं है आमतौर पर कलवा किसी पर नहीं चढ़ता है, बिना बुलाए बिना मतलब के कलवा किसी को परेशान नहीं करता है। लेकिन अगर किसी कारण से किसी ने किसी पर कलवा वीर को भेज दिया तो इतनी मुसीबत होती है, उसको निकालने में पसीने छूट जाते हैं, और अच्छे अच्छे तांत्रिकों के भी एक बार तो हालत ख़राब हो जाती है। इतना शक्तिशाली कलवा होता है। ये एक दुष्ट शक्ति होती है जो हमेशा नेगेटिव काम ही कर सकती है, पॉजिटिव काम इससे नहीं होते। कोई भी पॉजिटिव काम का बोल दो, हाथ ऊपर कर देगा, नेगेटिव काम का बोलो हाँ भर देगा, तुरंत आपका नेगेटिव काम कर देगा। इसकी साधना कई प्रकार से होती है, मेरे पास कई प्रकार की इसकी साधनाएं, इसके मंत्र वगैरह हैं। लेकिन आज मैं एक ऐसी साधना बताता हूँ जो हमारे एक मित्र ने, जो खुद तांत्रिक हैं अच्छे, उन्होंने भेजी। उन्होंने अच्छी तरह से बताया कि ये जो साधना है ना, देखो एक तो मित्र जिन्होंने साधना की है उनकी साधना अलग है, वो आएगी तो वो भी मैं कलवा वीर की साधना दूंगा, वो भी होली स्पेशल साधना है, होली के चार दिन पहले, तीन दिन पहले होती है। और ये साधना भी आप किसी भी शनिवार या किसी भी अमावस्या के दिन से शुरू कर सकते हो, और इक्कीस दिन इस साधना को करना पड़ता है। तीन दिन में असर आपको दिखना शुरू हो जाता है, और आखिरी दिनों में क्या करना पड़ता है। लेकिन इस साधना को होली के तीन दिन पहले भी किया जा सकता है, उसका प्रोसीजर अलग है, इसका प्रोसीजर अलग है, थोड़ा सा ध्यान देने की आवश्यकता है। जिस समय होली का दहन होगा उसी समय कलवा प्रकट होगा। साधना तीन दिन की है, चौथा दिन जो होली होता है, जिस दिन होली का दहन होता है उस दिन कलवा प्रकट होगा, उस दिन आपसे बातचीत होगी।
तो इस साधना में करना क्या पड़ता है, कैसे ये साधना होती है, ये गुप्त मंत्र है जो गुरुमुखी मंत्र है, और ये आपको मैं साधना और विधान बताता हूँ। ये करने का नहीं है अपने को, किसी को भी करने का नहीं है, क्योंकि एक बार कलवा चिपट गया तो फिर इतनी मुसीबत होगी कि वापस आपसे भी दूर नहीं होगा। हालांकि इससे बहुत बड़े बड़े काम भी किए जा सकते हैं और बहुत छोटे छोटे काम भी किए जा सकते हैं। किसी दुश्मन को बीमार करना हो, किसी के जीवन में कोई फसाद पैदा करना हो, किसी के घर में कोई चोरी करवाना हो, किसी के जीवन में कोई आर्थिक नुकसान करवाने हो, जितना भी बुरा काम होता है वो सब आप इससे करवा सकते हो। जुए सट्टे का नंबर कलवा नहीं बता सकता, ये उसके बस की बात नहीं है, क्योंकि कलवा कल नहीं देख सकता। इस प्रकार से हर बुरा काम हो, ये गर्भवती स्त्री के गर्भ गिराने में भी माहिर होता है। किसी शत्रु की स्त्री हो, उसके पेट में गर्भ हो तो उसको भी गिराया जा सकता है। इस प्रकार से जितनी निंदनीय बातें होती है, सारी निंदनीय बातें कलवा करने में माहिर है। इसकी साधना कैसे होती है, इस पर थोड़ी चर्चा करते हैं। इसकी साधना होली के तीन दिन पहले यानी कि चौथे दिन होली होनी चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। रात बारह बजे से इसकी साधना शुरू होती है और ये साधना शमशान में होती है। ये साधना नग्न साधना होती है। साधक को नग्न होकर के अपना बैग साथ में ले जाना और सुरक्षा घेरे के अंदर बैठ करके नग्न होकर के फिर इस साधना को करना पड़ता है। दक्षिणमुखी होकर के दक्षिणमुखी होकर के शमशान में बैठ करके और एक शमशान की मिट्टी से एक पिंड बनाना पड़ता है, उस पिंड को कलवा मानना पड़ता है। इसकी अन्य, ये मत कहना कि ये ये गलत तरीका है, ये सही तरीका नहीं, ये अलग तरीका है और इसके और कई तरीके होते हैं। जो जानते हैं मुझे पता है, कमेंट करेंगे कि ये सही तरीका नहीं है। नहीं नहीं, और कई तरीके हैं। मैं एक एक तरीके पर भी बात करूँगा, अगर कोई आदमी सुनने के लिए आप लोग इंटरेस्टेड होंगे तो एक एक तरीके पर भी बात करूंगा। इसके कई तरीके होते हैं, वो कई तरीकों से, जैसे कफन से भी कलवा सिद्ध होता है, लकड़ी से भी कलवा सिद्ध होता है, बहुत सारी चीज़ें हैं जिससे कलवा सिद्ध होता है। तो आज जो प्रोसीजर बता रहा हूँ वो शमशान की चिता की जो मिट्टी होती है, उस चिता की मिट्टी से आप एक पिंड टाइप पहले बना लें और पिंड टाइप बना करके उसकी पूजा कर लें। उसकी पूजा करके फिर आप उसको एक देसी प्याल, एक देसी शराब किसी मिट्टी के कुल्हड़ में उसको देसी शराब चढ़ाएँ और बकरे की कलेजी चढ़ाएं। साथ में आपके एक पाव दूध होना चाहिए। ये चार दिन का प्रोसेस है और चार दिन इस प्रकार से आपको काम करना है। अब क्या है, जैसे आप वहाँ बैठे हैं, आपने सब काम कर लिया, सुरक्षा घेरा अच्छे तरह से लगा लिया, दिग्बंद लगा लिए, आसन बंद लगा लिए, पूरी बंद बंद आपके अच्छी तरह से टॉप क्वालिटी के होने चाहिए, पहले से सिद्ध होने चाहिए, वो आपने लगा लिए। अब आपकी कलवा की साधना होती है शुरू। वहीं बैठ करके आपको और हड्डियों की माला से या फिर रुद्राक्ष की माला से आपको एक हज़ार आठ बार कलवे के मूल मंत्र का जाप करना पड़ता है।
इस प्रकार से आप तीन दिन जाप करते जाएंगे। पहले दिन से ही आपके साथ शुरू होगा कि वो जो शराब है वो शराब धीरे धीरे करके ख़त्म होती जाएगी और जिस समय आप उठोगे उस समय आधी शराब रह जाएगी। और इसमें ऐसा होता है कि जब आप साधना करने बैठोगे उस समय मांसाहारी कुत्ते आपके आसपास अपने आप बड़े बड़े, जैसे शेर जैसे कुत्ते, मांसाहारी कुत्ते, लंबे लंबे दांत और एकदम ड्रैकुला जैसे पता नहीं क्या कहाँ से निकल निकल के आएंगे, आपके चारों ओर से घूमते हुए आपको दिखाई देंगे। लेकिन डरने की कोई आवश्यकता नहीं है, जब तक घेरे में हो तब तक डरना नहीं, और बाहर निकल गए तो फिर आपकी आप जानो, फिर मालिक ही बचा सकता है और कोई नहीं बचा सकता। तो भाई इस प्रकार से आप इस कलवे की साधना करेंगे। साधना करते करते आपके पास फूलों फूलों की माला भी होनी चाहिए और सरसों के तेल का एक दीपक उस पिंड के सामने आप जला दें। जला करके अब आप मंत्र का जाप शुरू करें। मंत्र इस प्रकार है, इस प्रकार नहीं है, मंत्र में बहुत सारी चीज़ें छुपा ली गई है, क्योंकि कोई कल को कोई बच्चा अगर इस मंत्र को प्रयोग लेके बैठ गया जोश जोश में, आजकल क्या होता है बड़े डिप्रेस बच्चे होते हैं और किसी को नहीं गिनते, वो मंत्र संत्र कुछ भी मिला लेकर के तुरंत बैठ जाते हैं, ना गुरु से पूछते हैं, ना विधान पूछते हैं, ना विधि पूछते हैं, बस बैठ गए और मुसीबत का कारण हो जाते हैं उनके लिए। साधना मतलब जिससे बड़ी हानिकारक हो जाती है, मारने वाली हो जाती है, कोई बच्चा इसमें मर गया तो मुसीबत हो जाएगी। तो पूरा मंत्र नहीं दिया जाता, <coughs> बीच में से कुछ अंश इसमें से काट लिए गए ताकि मंत्र किसी काम ही नहीं करे और कोई कलवा अलवा आए ही नहीं। तो जिसको करनी होगी कभी साधना, वो पूरे गुरु के तत्वाधान में ही करें तो ही इस साधना को कर सकता है, हर कोई इस साधना को नहीं कर सकता। मंत्र यह है, ओम वीर सो वीर के वीर कलवा वीर, ओम वीर सो वीर के वीर कलवा वीर, प्रत्यक्ष आवह मोर बुलाए मोर गुरु के बुलाए, महादेव पार्वती के बुलाए, तुरंत प्रकट आदेश गुरु का। ये मंत्र बीच में से काट कुटा करके थोड़ा सा मंत्र आपको दिया जाता है, सिर्फ जानकारी के लिए है। ये साधना मैं कराने के लिए नहीं बोल रहा हूँ किसी को भी, कोई भी इस साधना को करे नहीं, बढ़िया रहेगा, क्योंकि ये एक ख़राब साधना है और इसके परिणाम भी अंत में ख़राब ही रहेंगे। जो साधक इस कलवे को चिपकाता है, आखिर में कलवा उसको लेकर के ही जाता है और मरने के बाद में वो आदमी उस कलवे का गुलाम बन करके घूमता है। तो इस प्रकार की बुरी साधना है, इसको करने का नहीं, सिर्फ जानकारी अपने भारत में इस प्रकार की साधनाएं होती है। कलवे का और भी लंबा डिटेल और अन्य किसी वीडियो में हम देंगे, हम बात करेंगे किस प्रकार से कलवा कहाँ पैदा होता है, कैसे पैदा होता है, ये साधना सबसे पहले कहाँ बनी, अब कहाँ चल रही है, इस प्रकार से पूरी बात हम आपको बताने की कोशिश करेंगे। आखिर में कलवा आपके पास आएगा, कलवा आपके पास आएगा तो उसको कलेजी जो होती है बकरे की, बकरे की कलेजी, शराब और एक पाव दूध, कच्चा दूध, वो आप कल, कलवे को दे दें। वो एक एक करके सब चट कर जाएगा, पी जाएगा। और अब कलवा कहेगा कि मांगो, क्या मांगते हो, क्यों मुझे बुलाया? तो आप कहोगे कि हम तीन वरदान आपसे मांगते हैं, तो तीन वरदान आप कलवे से ले लें।
तो कलवे से तीन वरदान लेंगे तो कलवा भी आपसे कुछ कहेगा कि भाई मेरी ये डिमांड है, मेरी डिमांड भी पूरी करनी पड़ेगी। तो जिस समय कलवा कलवे को आप बुलाओगे या उससे कोई काम करवाओगे, काम करवाने के बाद उसे उसका भोग देना पड़ेगा और भोग अगर नहीं दिया तो कलवा आपकी जान भी ले सकता है। भोग लेकर के कलवा चला जाएगा, आपका काम करके चला जाएगा। बुरे कामों में कलवा को बड़ा इंटरेस्ट आता है, अच्छे काम कलवा से होते नहीं, एक भी अच्छा काम कलवा नहीं कर सकता। तो इस प्रकार से ये साधना होती है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और यदि पहली बार हमारे चैनल पर आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, पास में बेल आइकॉन का बटन है वो दबा दें ताकि हमारे ज्ञानवर्धक जानकारीपूर्ण वीडियो सबसे पहले आपके पास आ सकें। जय श्री कृष्ण दोस्तों।